Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो Per day की तरह आज भी हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करेंगे जनरल इंजीनियरिंग का, जो कि previous year jssc je में पूछा गया है। आपका ब्रांच सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, माइनिंग हो या फिर ऑटोमोबाइल हो, तो आपके लिए क्वेश्चंस नेक्स्ट अपकमिंग एग्जामिनेशंस में बेनिफिशियल एंड इंपॉर्टेंट हो सकता है। या फिर आपके लिए कि कोई भी एग्ज़ाम हो जिसमें कि जनरल इंजीनियरिंग का क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो ये क्वेश्चंस आपके लिए बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट हो सकता है। और हम लोग, आप लोगों को पता है कि जैसे कि अगर आप लोग डेली हमारे वीडियो को देखते होंगे तो Per day हम लोग क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं jssc je का प्रीवियस ईयर। तो आज भी हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर करेंगे और जैसे ही ये हमारा जनरल इंजीनियरिंग कवर हो जाएगा सिविल इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल का पेपर वन, तो हम लोग फिर पेपर टू जो ब्रांच पेपर है सिविल इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल वो कवर करेंगे। तो उम्मीद है कि बहुत जल्द हम लोगों का जनरल इंजीनियरिंग भी कवर हो जाएगा, इसके बाद प्रीवियस ईयर, और जैसे ही हम लोग का ये कवर होगा फिर हम लोग सिविल करेंगे, इसके बाद फिर मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल हम लोग आसानी से कर लेंगे। तब तक में एडवर्टाइजमेंट भी आ जाएगा jssc je का या फिर bpsc ae का, या फिर बात करें jpsc ae की भी, तो कोई भी एग्ज़ाम हो अगर एडवर्टाइजमेंट आ जाती है तो उसका भी अपडेट मैं आपको ज़रूर बतलाऊँगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल engineer mind को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं Per day की तरह आज भी ट्वेंटी क्वेश्चंस। तो आज का पहला क्वेश्चन है, फिगर दिया गया है, इसमें क्या बोल रहा है, चलिए अब हम लोग देखते हैं और सोल्व करते हैं इसको। In the given graph of shearing stress versus rate of shearing strain, which of the line represent the fluid type Bingham plastic. तो यहाँ पर शियर स्ट्रेस और शियर स्ट्रेन दिया हुआ है, तो शियर स्ट्रेस के वर्सेस में शियर स्ट्रेन, तो stress is directly proportional to क्या होता है, stress is directly proportional to rate of shear strain, ये आपको पता है। तो यहाँ से जब प्रोपोर्शनलिटी लिमिट होता है रिमूव करते तो हम लोग तो क्या हो जाता है, tau is equal to mu d U by d Y. एक बार फिर से हम लोग लिख देते हैं, tau is equal to mu d U by d Y. तो जब tau is equal to mu d U by d Y हम लोग लिखते हैं तो ये क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो इसका जो ग्राफ बनेगा ये क्या है, रेट ऑफ शियर स्ट्रेस, ये शियर स्ट्रेस है, और ये d U by d Y जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेट ऑफ शियर स्ट्रेन। तो जब कोई भी चीज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो तो उसका ग्राफ जो होता है वो लीनियर बनता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन पूछा गया है कि in the given graph of shearing stress versus rate of shear strain. तो स्ट्रेस और स्ट्रेन वर्सेस का जो ग्राफ हो है तो वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, तो वन ग्राफ नंबर वन जो दिया है रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, शियर स्ट्रेस एंड स्ट्रेन को। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। कोई भी अगर मीन्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसका ग्राफ स्ट्रेट लाइन में होता है, तो यहाँ पर भी वही पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है the dimensional continue to the three dimensional continuity equation in Cartesian coordinates for inviscid irrotational flow in terms of velocity potential function phi is. तो जो फॉर्मूला होता है del two phi by del x square plus del two phi by del y square plus del two phi by del z square, तो इक्वल टू ये जीरो होता है। तो ये कंटिन्यूटी इक्वेशन का फॉर्मूला है, कंटिन्यूटी इक्वेशन यही होता है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा कार्टेशियन फॉर्म में। और ऐसे क्या होता है, del u by del x plus del u by del y plus del u by del z, लेकिन यहाँ पर कार्टेशियन फॉर्म में पूछा है तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। Next question, Kutzbach criterion for the mobility of planar mechanism is where m is the mobility, n is the number of links, j1 is the number of single degree of freedom pairs and j2 is the number of two degree of freedom pairs. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, m is equal to three into n minus one minus two J one minus J two. Next question, ये सब क्वेश्चंस आपको याद रहेगा तभी आप सोल्व कर पाएंगे, अदरवाइज आपको स्किप करना पड़ेगा। और इसी टाइप का क्वेश्चंस आपका जितना भी अपकमिंग एग्जामिनेशंस है जेएसएससी का टेक्निकल एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको जनरल इंजीनियरिंग में, चाहे वो जेई हो या फिर माइनिंग इंस्पेक्टर हो या फिर मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉर लिक्विड और gases at rest the property at any point in the fluid on which the pressure gradient in the vertical direction depends is the specific weight at the point. इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। Next question, read the two given statement related to fire tube boilers and select the correct answer. Statement A क्या कहता है कि unsuitable for large power plants, ये सही है। इसके बाद स्टेटमेंट टू क्या कहता है, operating pressure is more than hundred bar, तो ये गलत है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। Statement A is correct but statement B is wrong.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, of the characteristic mentioned below which is not a characteristics of super heated vapour where T saturated, P saturated are saturation temperature and pressure respectively and subscript G and represent vapor and liquid states respectively. तो यहाँ पर जो पूछा गया है कि करेक्टरिस्टिक्स जो मेंशन किया गया है बिलो वो एक which is not a characteristic of super heated vapour. तो कौन सा करेक्टरिस्टिक्स नहीं है सुपर हीटेड वेपर का? इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, lower enthalpies. Next question, The state of liquid water at 20 degree Celsius and 1 atm pressure in a piston cylinder device being heated from below as shown in the given figure. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, सबकूल्ड लिक्विड। यहाँ पर पूछ रहा है कि the state of liquid water 20 degree Celsius and 1 atm pressure in piston cylinder device being heated from below as shown in the given figure. तो जब इसको हम लोग गर्म करते हैं तो ये जो लिक्विड होगा वो सब कूल्ड लिक्विड होगा। यहाँ पर टेम्परेचर दिया गया है 20 डिग्री सेल्सियस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the two given statements related to refrigerator working on vapour compression refrigeration cycle and select the correct answer. First statement है, increase in condenser pressure result in increase in the refrigeration capacity, तो ये गलत है। इसके बाद दूसरा, super heating the suction vapour decreases the refrigeration effect, ये भी गलत है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, option C correct. Next question, which of the following air standard assumptions are not applicable to an air standard cycle? Which of the following air standard assumptions are not applicable to an air standard cycle? तो कौन अप्लीकेबल नहीं होता है एयर स्टैंडर्ड साइकिल के लिए जो स्टैंडर्ड एयर स्टैंडर्ड एजम्पशन दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, the combustion process is replaced by a heat addition process from an internal source present in the cycle. तो option C correct.
Next question, select the correct matching of boilers and their types. इस टाइप का क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछा गया है। एक बेबकॉक एंड विलॉक्स, तो इसका एक हाँ वन ठीक है। इसके बाद कोकरेन जो है ये फायर ट्यूब बॉयलर है। लेंकेशायर जो है, लेंकेशियर जो है ये आपका ये फायर ट्यूब बॉयलर है। इसके बाद कॉर्निश जो है ये भी फायर ट्यूब बॉयलर है। मीन्स सिर्फ वन जो है बेबकॉक एंड विलक्स जो है ये वाटर ट्यूब बॉयलर है, बाकी सब फायर ट्यूब बॉयलर। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीयरिंग रेसिस्टेंस और pull PT required to tear off the plate across a row of rivets per pitch length as shown in the given figure, where P is equal to applied load, P is equal to pitch of the rivets, D is equal to diameter of the rivet hole, T is equal to thickness of the plate and sigma T is equal to permissible tensile stress for the plate material. तो फॉर्मूला जो होता है P D minus T into T into sigma T. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। थिकनेस ऑफ प्लेट जो है वो टी है आपका, और सिग्मा टी क्या है, टेंसाइल फोर्स एक्ट्स ऑन यहाँ पर लिखा गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं permissible tensile stress for the plate material. तो प्लेट मटेरियल पे जितना टेंसाइल फोर्स लग रहा है वो, इसका करेक्ट आंसर ये फॉर्मूला होता है आपका जो दिया गया है पीटी जो है वो टीयरिंग रेसिस्टेंस और पुल। नेक्स्ट क्वेश्चन है the PV diagram of single stage compression process is given, the work done per cycle W is where R is a gas constant, T is temperature and subscript 1 and 2 represents thermodynamic state. तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट। ये फॉर्मूला याद रखना होगा आपको, तभी आप इसको टिक कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने जो लगाया है वो तो मिस्टेक है जिनका भी हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the locus of point for the arrow head of the velocity vector with position और टाइम। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन बी हो जाएगा, होडोग्राफ। ये ज़्यादातर मैकेनिकल का क्वेश्चन है, इसीलिए मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं कर पा रहा हूँ आप लोगों से। तो मैं बस कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग समझ जाएं और आप लोग का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कवर हो जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is an example of sliding vector force on a rigid body, option D correct हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is carried out to soften the steel so that it may be machined. इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है read the two given statement related to manometers and select the correct answer. तो स्टेटमेंट ए देखते हैं हम लोग, any two points at the same elevation in a continuous mass of the same static fluid will be at the same pressure, ये सही है। इसके बाद statement B, piezometer tube can measure both negative and positive gauge pressure, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। स्टेटमेंट ए सही है लेकिन स्टेटमेंट बी जो है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a process of Rankine cycle. तो isothermal expansion in a turbine ये प्रोसेस नहीं है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। Next question, which of the following is not true about medium carbon steel. It can not be heat treated only strengthened by cold work. इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है read the two given statement related to the centrifugal pump operating a low flow rate and select the correct answer. Statement A क्या है, for radial blades pump head remains constant with increasing discharge. Statement B, for backward curved blades pump head increases with increasing charge. तो ऑप्शन मीन्स स्टेटमेंट ए जो है ये सही है और स्टेटमेंट बी जो है ये गलत है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, option A. Last one question है इस शिफ्ट का जनरल इंजीनियरिंग का। इसके बाद हम लोग फिर जनरल नॉलेज का करेंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं ये वाला स्टार्ट हो गया। कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी जल्दी कवर कर ले हम लोग, और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरा कवर करना जितना भी प्रीवियस ईयर का करवा रहे हैं। अगर नहीं करेंगे तो आपका लॉस होगा, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि इसी टाइप का क्वेश्चन फिर से रिपीट किया जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस का एक लेवल जो होता है वो उस टाइप का क्वेश्चंस है। Read the two given statement, यहाँ पर भी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है related to influence of fuel air ratio on the flame speed in SI engine and select the correct answer. Statement A है कि Less thermal energy is released in the case of lean mixtures resulting in higher flame speed. तो ये गलत है, ऑप्शन स्टेटमेंट ए जो है ये गलत है। स्टेटमेंट बी क्या कहता है, very rich mixture lead to complete combustion which result in lower flame speed. तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसका। तो उम्मीद है आप लोगों को ये सेशन अच्छा लग रहा होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना, ताकि इस टाइप का जितना भी एग्जाम हो आप में ये क्वेश्चन बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट हो सकता है। और मैं फिर से एक बार बोल रहा हूँ आप लोग कि इसी टाइप का क्वेश्चन आएगा, ऐसा कुछ नहीं कि मीन्स अलग आएगा क्वेश्चन, आपको यही टाइप का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्योंकि फर्स्ट टाइम भी जो एग्जाम हुआ था ऑफलाइन वाला Jssc je की, उसमें भी क्वेश्चंस अच्छा पूछा गया था, लेकिन जो भी क्वेश्चंस है उसका पैटर्न भी इसी टाइप का था। इसलिए आप बिल्कुल ये पूरा क्वेश्चंस को कवर करेंगे और फिर हम लोग ब्रांच पेपर भी कवर करेंगे। और आपके लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है सिविल के लिए या फिर मैकेनिकल के लिए जो कॉमन सब्जेक्ट है उसका भी करवा देंगे, और सिविल ब्रांच का मेनली जो पेपर है उसको भी हम कवर करवाएंगे। इसलिए आप पूरा video lecture देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।